हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। तो आप लोग कैसे हैं? हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं cheesecake, जो सिंपल सा केक बनाएंगे हम। चीज़ दो लहर का यहाँ पे केक रेडी करेंगे हम, आप लोगों को जो है केक रेडी करके बताएंगे। तो उसके लिए हमने स्पॉन्ज बनाने के लिए यहाँ पे जो जो मटेरियल लिया है उसका लिस्ट जो है मैंने यहाँ पे पूरा डिटेल में दे दूँगा। तो आप लोग देखिए यहाँ पे मैंने ऑलरेडी दे दिया है, तो आप लोग जाके यहाँ पे देख सकते हैं हमने क्या क्या लिया है। जैसे तीन तीन सौ ग्राम मैदा हो गया, तीन सौ ग्राम शुगर हो गया, वनीला एसेंस एक स्पून हो गया, बेकिंग पाउडर एक एक स्पून हो गया, सोडा हो गया हाफ टी स्पून, और सॉल्ट थोड़ा चाहिए, और सिक्स अंडा से बनाया हमने इसको। और इसमें डेढ़ सौ ग्राम मैंने ऑयल लिया है। तो उसके हिसाब से मैंने जो हमारा स्पॉन्ज है उसको मैंने झटपट बनाया है, यानी कि जल्दी बनाया है। तो उसके हिसाब से मैंने इसमें जो है इसका बटर रेडी करने के लिए मैं जार में ही जो है छः के छः अंडे को मैंने यहाँ पे तोड़ लिया है। और इसको तोड़ के जो है इसको मिक्स कर लेंगे हम। तो इससे ही हमको जो है यहाँ पे वनीला एसेंस भी दे देना है। तो वनीला एसेंस एक स्पून ले सकते हैं आप। तो यहाँ पे तो मैंने केक जो है बहुत बड़ा बनाया था, तो हमारा केक के हिसाब से मैंने दो केक इसमें से बनाया है ऑलरेडी। तो डेढ़ सौ ग्राम शुगर जो है वो भी डाल दिया मैंने यहाँ पे। तो उसके हिसाब से मुझे यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम जो हमारा ऑयल था वो भी डाल दिया। अभी हम जो है यहाँ पे शुगर भी जो हमारा तीन सौ ग्राम था पिसा हुआ शुगर, उसको भी हम यहाँ पे डाल के जो है डायरेक्ट इसको मिक्स कर लेंगे। तो देखिए जो हम अभी जो है इसको मिक्स कर लिया है मैंने, इसको आप एक बॉल में उतार लेंगे। तो ये मिक्स करने से भी जो है आपका बटर बहुत ज़बरदस्त बनता है और आपका केक भी जो है वो बहुत हाइट होता है, यानी कि फुल ब्रेकिंग होता है अच्छा। तो देखिए ऐसे ही जो है हमारा ये रेडी हो चुका है। तो ये हमने जो है जल्दीबाजी में रेडी किया है, तो इसी की वजह से जो है मैं मिक्सी में रेडी करके आप लोगों को बताया है। तो यहाँ पे मैंने तीन सौ ग्राम मैदा ले लिया है और उसके बाद लूँगा मैं यहाँ पे एक स्पून। यहाँ पे मुझे बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा लेना है, तो बेकिंग सोडा भी हमने ले लिया है हाफ टी स्पून के लगभग। और यहाँ पे हमने थोड़ा सा सॉल्ट लिया है, तो उसको भी हम डाल लिया है यहाँ पे। तो देखिए जो अभी जो है हमारा ये सामान, तीनों चारों सामान को हम अच्छे से छान लेंगे। छान के हमको यहाँ पे मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद हमने यहाँ पे थोड़ा दूध भी ऐड किया है। तो दूध हमने जो है और डायरेक्ट मेनू में नहीं डाला है, तो यहाँ पे हमने यहाँ पे जो है आपको डाल देंगे। तो हमने कितना दूध लिया है, तो आपके पास अगर दूध है तो दूध भी ले सकते हैं, नहीं है तो पानी से भी हो जाएगा। तो ये इसको हमने अच्छे से हैंडविक से इसको मिक्स कर लेंगे। अगर ये टाइट लग रहा है तो तभी हम दूध डालेंगे, अगर प्रॉपर है तो इसमें हम दूध ऐड नहीं करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो है लगभग चालीस ग्राम के लगभग मैंने दूध ऐड किया है, क्योंकि हमारा जो बटर है वो बहुत ज़्यादा है। तीन सौ ग्राम शुगर, तीन सौ ग्राम मैदे का बटर है, तो ये बहुत ज़्यादा हो गया। तो यहाँ पे जो है इतना मटेरियल से आप जो है दो किलो का केक आराम से रेडी कर सकते हैं। जैसे क्रीम व्रीम के हिसाब से डेढ़ किलो तो केक आ ही जाएगा आपका।
तो यहाँ पे देखिए जो है मेरा मिक्स हो चुका है। तो अभी जो है इसका काम मुझे करना है। तो मैंने ये बटर को जो है दो भाग किया था, इसका एक भाग में और तो यहाँ पे इसके ब्रेकिंग करने के लिए हमको रेडी करना है ट्रे, इसका ट्रे। तब तक हम जो है ट्रे रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो बटर है वो रेडी हो चुका है यहाँ पे लगभग। तो हमने यहाँ पे बटर जो है वो बहुत झटपट रेडी किया था। यहाँ पे मैंने ट्रे ले लिया है। तो ट्रे में मैं इसको जो है डालूंगा और इसको ब्रेकिंग का टाइम जो होगा हमारा एक सौ अस्सी सेल्सियस में चालीस मिनट तक इसको ब्रेकिंग करेंगे लगातार। यानी कि आपको जो है फ्री हीट पहले कर लेना है ओवन को। अगर आपका ओवन अगर फ्री हीट नहीं होता है तो आपका जो केक है वो फूलने के टाइम में बीच में डाउन हो सकता है। तो उसके हिसाब से जो है फ्री हीट दस मिनट पहले ओवन को करके रखना है, तभी जो है इसको ब्रेकिंग के लिए डालना है। तो क्या होता है ना, वो ओवन जो होता है उसका रेडी होता है उस टाइम ब्रेकिंग होने के लिए। तो यहाँ पे देखिए जो है हमारा इसको ब्रेकिंग में डाल देंगे आप। तो उसके बाद जो है हमको यहाँ पे लेना है चीज़ क्रीम। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ सौ ग्राम जो है चीज़ क्रीम ऐड किया है। तो चीज़ क्रीम जो है येलो कलर में होता है थोड़ा। तो यहाँ पे देखिए हमारा चीज़ क्रीम येलो कलर का ही है, और अगर नॉर्मल क्रीम होगा, व्हिपिंग क्रीम होगा तो वो वाइट कलर का होता है। तो इसको भी हम अच्छी तरह से व्हिप करेंगे। तो व्हिप करने का तरीका यही है, जो आप जिस बॉल में आप व्हिप करना चाहते हो उस बॉल को पहले से दो चार दस पंद्रह मिनट तक लिए फ्रिज में डाल दो, ताकि उसमें थोड़ा ठंडा हो जाए। तब जो है आपका व्हिप क्रीम बहुत ज़बरदस्त व्हिप होके आएगा और फटाफट यानी कि व्हिप हो जाएगा। क्योंकि वो जो है व्हिप क्रीम को व्हिप करने के लिए उसको ठंडा होना ज़रूरी है। तो ठंडा आप जितना रखोगे उतना ही जल्दी जो है आपका क्रीम व्हिप हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हमारा क्रीम जो है वो रेडी हो चुका है। तो इसको हम जो है अभी निकाल लेंगे। तो उसके बाद जाना है हमारा, देखिए यहाँ पे हमारा जो है केक रेडी हो चुका है। तो स्पॉन्ज हमारा रेडी हो चुका है। इसको हमने दो लहर का ही बनाना है और भी हमने एक लहर जो है वो निकाल के रख दिया है, यानी कि दूसरा केक बनाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए मुझे केक जो है इसका जो है ऊपर का पहले हमको काटना है टॉप का। तो इतना हमारा दो लहर का केक यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो इसको हमने दो लहर में कट कर लेंगे। तो बहुत ज़बरदस्त हुआ है और बहुत अच्छे हुए। तो अभी हम जो है इसको केक बनाने के लिए यानी कि Cheesecake रेडी करने के लिए इसको हम अभी रेडी करेंगे। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे थोड़ा चीज़ लगा लिया है, यानी कि चीज़ क्रीम लगा लिया है मैंने। तो चीज़ क्रीम बहुत ज़बरदस्त होता है, बहुत अच्छा टेस्ट होता है चीज़ क्रीम का। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है फर्स्ट लेयर। तो फर्स्ट लेयर में मुझे पहले शुगर सिरप डाल लेना है पतला करके ऐसे ही। शुगर सिरप डालने से ये होता है कि आपका केक जो है वो थोड़ा लंबा दिन तक यानी कि ज़्यादा दिन तक रुकेगा, यानी कि दो से तीन दिन तक आपका, तीन से चार दिन तक भी केक रुक जाएगा। अगर आप केक में दूध डालते हैं ना तो दूध में क्या होता है वो फट जाता ना, अगर दूध फट जाएगा ना तो आपका जो है केक में थोड़ा आ, अलग सा स्मेल आएगा, तो उसके हिसाब से ज़्यादा दिन तक दूध वाला केक नहीं जाता है। तो क्योंकि हमने ट्राई किया था तो इसके हिसाब से जो है आप लोगों को हमने बोला है। तो यहाँ पे देखिए जो है मुझे क्रीम यानी कि चीज़ क्रीम लेके यहाँ पे लेवलिंग कर लेना है। फिर इसके बाद जो है हम यहाँ पे डालेंगे हमारा जो वाइट कंपाउंड है, उसको मैंने छोटा छोटा पीस काट लिया है। तो वाइट कंपाउंड डालने से इसका टेस्ट बढ़ जाता है और जाहिर सी है हमारा जो केक है वैसे भी टेस्ट है, क्योंकि यहाँ पे चीज़ क्रीम लगा है ऑलरेडी, यानी कि डाला है हमने। तो हमारा दूसरा लेयर भी यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, यानी कि आप हमें करना है इसमें आइसिंग। तो इसमें हम आइसिंग कर लेंगे। तो चीज़ क्रीम थोड़ा सा यानी कि हल्का यानी कि टाइट टाइट जैसा होता है चीज़ क्रीम। तो यहाँ पे जो है चीज़ क्रीम को व्हिप करें तो ज़्यादा टाइट ना करें, ताकि आप लोगों का जो है प्रॉपर यानी कि लेवलिंग हो जाएगा केक में। तो यहाँ पे हमने जो है थोड़ा सा टाइट हो गया था, तो यहाँ पे हमारा जो है फिर भी हमने इसको सुधार लिया है। तो अभी हमको डालना है इसमें, ये हमारा आइसिंग हो चुका है। तो यहाँ पे डालेंगे हम ब्लू जेल, यानी कि हमको ये जो जेल है हमने पहले से बना के रखा था। हमने कैसे जेल बनाया है उसके लिए भी हम एक वीडियो बनाना है, यानी कि बना के आप अगर आप लोग चाहते हैं तो हम वीडियो बना के ज़रूर डालेंगे। तो यहाँ पे मुझे जो है जेल को अच्छे से बराबर कर लेना है। ये ब्लू जेल है, यानी कि मैंने ब्लू जेल बना के ब्लू कलर ऐड कर दिया था, तो हमारा ये ब्लू जेल रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए हमारा केक जो है ये रेडी हो चुका है। तो यही डिज़ाइन है हमारा केक का, और ख़ास डिज़ाइन नहीं देंगे, तो सिंपल सिंपल सा हम आप लोगों के लिए यहाँ पे केक लेके आते हैं। तो आप लोग जो है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, और केक आप लोगों को कैसा लगता है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। तो यहाँ पे देखिए अगर हमारा केक अगर फिनिशिंग में नहीं होता है तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना, ताकि हम जो है आ, सुधारने का कोशिश करें, सुधरने का कोशिश करें और केक को अच्छे फिनिशिंग में लाने का कोशिश करें। तो हम हमारे से यही उम्मीद रहेगा आप लोगों से। तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा हमारे चैनल को, और ऐसे ही जो है हम अच्छे अच्छे केक का वीडियो लाते रहेंगे। और केक का ही नहीं, हम इस चैनल में हर recipe का वीडियो डालते हैं, ताकि आप लोगों के लिए कोई सा भी आप अगर recipe ढूंढना चाहते हो तो यहाँ पे मिल जाएगा आप लोगों के। जैसे बिस्किट हो गया और हलवा हो गया, पुडिंग हो गया, हमने यहाँ पे हर तरीके की वीडियो डाल चुका है ऑलरेडी। तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।